राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद बिहार PATNA के निदेशक ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर दसवीं कक्षा में अध्ययनरत शैक्षिक सत्र 2020-21 के विद्यार्थियों से राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा 2021 नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन 2021 से के लिए आवेदन आमंत्रित किया है। आइए हम जानते हैं कि राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा क्या होती है, इसके लिए आवेदन कैसे किया जा सकता है, परीक्षा का स्वरूप कैसा है और जो विद्यार्थी ये परीक्षा उत्तीर्ण करेंगे उनको क्या लाभ मिलेगा। तो सबसे पहले हम बता दें कि जो विद्यार्थी नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन उत्तीर्ण करेंगे उन्हें स्कॉलरशिप मिलेगा और आगे की कक्षाओं में जब तक वो अध्ययन करेंगे तब तक उन्हें स्कॉलरशिप मिलेगा। ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा में अध्ययन के दौरान पंद्रह सौ रुपया प्रति माह यानी एक साल में कुल अट्ठारह हज़ार रुपये विद्यार्थी को मिलेंगे। अगर वो स्नातक या स्नातकोत्तर की डिग्री लेते हैं तो दो हज़ार रुपये प्रति महीने यानी साल में चौबीस हज़ार रुपये मिलेंगे। अगर वो पीएचडी करते हैं तो यूजीसी रेगुलेशन के मुताबिक उन्हें स्कॉलरशिप प्रदान किया जाएगा, यानी ग्यारहवीं से लेकर पीएचडी तक अध्ययन के लिए विद्यार्थी को स्कॉलरशिप मिलेगा अगर वो national talent search examination qualify करता है। ये परीक्षा 24 जनवरी 2021 को आयोजित की जाएगी। आइए जानते हैं इसमें कौन-कौन भाग ले सकता है। तो बिहार सरकार, सीबीएसई, आईसीएसई, बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड, बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड एवं डिस्टेंस एजुकेशन द्वारा मान्यता प्राप्त विद्यालय संस्थान में सत्र 2020-21 में कक्षा दसवीं में पढ़ने वाला हर विद्यार्थी इसके लिए एलिजिबल है कि वो फॉर्म अप्लाई करे। डिस्टेंस मोड से एजुकेशन करने वालों के लिए उम्र सीमा निर्धारित है, यानी वे 18 साल से अधिक आयु के नहीं हो सकते, वे सरकारी सेवा में भी नहीं होने चाहिए और डिस्टेंस मोड से दसवीं में परीक्षा उत्तीर्ण करने के लिए अगर वो अध्ययनरत हैं तो इसके पहले उन्हें किसी अन्य बोर्ड की परीक्षा में भी शामिल हुआ नहीं होना चाहिए। यह चयन प्रक्रिया दो स्टेजेस में होगी। पहले स्टेज में SCERT Bihar PATNA के द्वारा एक परीक्षा ली जाएगी और दूसरे स्टेज में NCERT दिल्ली द्वारा परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। वैसे तो इस परीक्षा के लिए कोई निर्धारित सिलेबस नहीं है, फिर भी दो पेपर के एग्ज़ाम होंगे। पहला पेपर मैट यानी मेंटल एबिलिटी टेस्ट, मानसिक योग्यता परीक्षा का होगा, और दूसरा पेपर सैट यानी शैक्षिक योग्यता परीक्षा, स्कॉलिस्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट का होगा। दोनों प्रश्न पत्र सौ सौ नंबर के होंगे, सौ सौ प्रश्न होंगे, एक नंबर का एक प्रश्न होगा और दोनों परीक्षा, दोनों पेपर के एग्ज़ाम कुल मिला के 200 नंबरों के होंगे। इसमें क्वालिफाइंग मार्क्स अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 40 परसेंट है और रिजर्व कैटेगरी शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब्स के लिए 32 परसेंट है। कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। मेंटल एबिलिटी टेस्ट जो होगा उसमें reasoning, analysis, synthesis, verbal and non verbal reasoning के प्रश्न होंगे। साधारणतः विद्यालय स्तर पे रीजनिंग का कोई पेपर नहीं होता है, इसलिए इस प्रश्न पत्र की तैयारी के लिए कोई रीजनिंग की बुक लेकर विद्यार्थियों को पढ़ लेना चाहिए। आर एस अग्रवाल की रीजनिंग अच्छी मानी जाती है, कोई और भी बुक कंसल्ट किया जा सकता है। जो दूसरा पेपर है सैट यानी स्कॉलिस्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट, इसमें नाइन्थ और टेंथ में पढ़ाए जाने वाले साइंस, सोशल साइंस और मैथमेटिक्स से प्रश्न होंगे। सोशल साइंस से 40 प्रश्न 40 अंकों के, साइंस से भी 40 प्रश्न 40 अंकों के और गणित से 20 प्रश्न 20 अंकों के होंगे। चूँकि इसका कोई सिलेबस निर्धारित नहीं है, इसलिए पूर्व के परीक्षाओं के प्रश्न पत्रों के विश्लेषण के आधार पर अनुमान लगाया जा सकता है कि हिस्ट्री से 15 प्रश्न, ज्योग्राफी से भी 15 प्रश्न, पॉलिटिकल साइंस से पाँच प्रश्न और इकोनॉमिक्स से पाँच प्रश्न होंगे। इस तरह कुल 40 प्रश्न हो गए 40 अंकों के सामाजिक विज्ञान के। और फिजिक्स से तेरह क्वेश्चन, केमिस्ट्री से भी तेरह क्वेश्चन, बायोलॉजी से चौदह क्वेश्चन, इस तरह कुल चालीस प्रश्न चालीस अंकों के विज्ञान से हो गए। और मैथ में दस क्वेश्चन अलजेब्रा से और दस क्वेश्चन ज्योमेट्री से, इस तरह बीस क्वेश्चन मैथ से हो गए, कुल सौ क्वेश्चन सौ अंकों के हो गए। प्रश्न जो होंगे वो नाइन्थ और टेंथ की NCERT पुस्तकों पर आधारित होंगे, क्योंकि NCERT ही इस परीक्षा का आयोजन कर रही है। और बिहार के विद्यार्थियों के लिए सुखद ये है कि बिहार बोर्ड में भी NCERT की पुस्तकें ही पढ़ाई जाती हैं।
इस बार की परीक्षा में एक अच्छी बात यह है कि नाइन्थ क्लास में उत्तीर्ण का उत्तीर्ण करने के लिए विद्यार्थियों का जो प्राप्तांक है उसकी बाध्यता NCERT ने हटा दी है। पहले जनरल कैटेगरी के वही विद्यार्थी NTSE exam दे सकते थे जो नाइन्थ क्लास में 60 परसेंट से ज़्यादा अंक पाते थे, या रिजर्व कैटेगरी के वही विद्यार्थी जो 55 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स पाते थे। इस बार ये लिमिटेशन नहीं है। कोविड महामारी के कारण इसको शिथिल किया गया है। इस तरह हर विद्यार्थी जो दसवीं कक्षा में अध्ययनरत है वह इसके लिए एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकता है। और सरकार का भी लक्ष्य है कि एक एक विद्यार्थी इस परीक्षा में शामिल हो और अपनी प्रतिभा को पुष्पित पल्लवित करे और सरकारी योजना का लाभ प्राप्त करे। आइए जानते हैं कि आवेदन कैसे करें। तो आवेदन करने के लिए सबसे पहले SCERT Patna की website www.biharscert.in, पूरा पूरा बिहार लिख देना है, B I H A R S C E R T. तो W W W Bihar S C R T dot in पर लॉगिन करें। उसके बाद ऑप्शन मिलेगा online application portal for N T S E national talent search examination 2021 and N M M S S national means cum merit scholarship scheme 2021 पर क्लिक करें। इसके बाद ऑप्शन मिलेगा N T S E 2021 registration oblique application submission, इस पर जाकर एप्लीकेशन को फिलअप करें और सबमिट करें। ये एप्लीकेशन 19 दिसंबर 2020 तक अप्लाई किया जा सकता है। 19 नवंबर 2020 से 19 दिसंबर 2020 तक कुल एक महीने की समयावधि ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए निर्धारित है। यदि ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिशन में किसी तरह की दिक्कत हो तो हेल्प डेस्क ईमेल आईडी है N T S E N M M S S exam dot S C E R T Bihar at the rate Gmail dot com. एक मोबाइल नंबर भी जारी किया गया है जिसका नंबर है seven seven eight two zero four six seven one eight. Mobile number एक बार फिर बता देता हूँ, seven seven eight two zero four six seven one eight. इस तरह विद्यार्थी अपना फॉर्म ऑनलाइन कर सकते हैं और विद्यार्थी डायरेक्ट ऑनलाइन कर भी नहीं सकते, क्योंकि सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल पर जाकर विद्यालय के प्रधानाध्यापक को विद्यालय का पंजीकरण कराना है। इसके लिए निर्धारित तिथि 16 नवंबर 2020 से 26 नवंबर 2020 थी। मैं आशा करता हूं कि सभी प्रधानाध्यापक विद्यालय का पंजीकरण करा लिए होंगे। जिन लोगों ने पिछले साल 2020 के NTSE एग्ज़ाम के लिए अपने विद्यालय का पंजीकरण करा लिया था, उनको पंजीकरण कराने की आवश्यकता नहीं है। यह परीक्षा दो पालियों में होगी। प्रथम पाली की परीक्षा प्रातः 10 बजे से दो बारह बजे तक होगी और दूसरे पाली की परीक्षा एक बजे से तीन बजे के बीच होगी। मैं आशा करता हूं कि बिहार के सभी विद्यार्थी, जैसा कि सरकार का लक्ष्य है, जो दसवीं में अध्ययनरत हैं, वो सभी इस परीक्षा के लिए आवेदन करेंगे और विद्यार्थी, उनके अभिभावक, शिक्षक और संबंधित विद्यालयों के प्रधानाध्यापक इस कार्य में भरपूर सहयोग करेंगे।